नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. घर में कुछ ऐसे पौधे हैं जो जरूर लगाना चाहिए। सुख शांति बढ़ती है, समृद्धि बढ़ती है, धन आगमन होता है। वैसे तो आपको हम शुरुआत में बता दें, जिस पौधे को पौधे को या पौधे के पत्ते को तोड़ने से, फूलों को तोड़ने से दूध निकलता हो, ऐसे पौधे भूल कर भी घर में, घर के अंदर ना लगाएं। इस बात का ध्यान रखिएगा, आप घर से बाहर लगा सकते हैं। तो वास्तु में कुछ शुभ पौधे हैं जो आपके जीवन में खुशियां बढ़ाते हैं और उनमें से पहला स्थान है मनी प्लांट। तो मनी प्लांट को आप अपने घर के सामने वाले कमरे में दक्षिण पूरब कोना में रख सकते हैं, भाग्य बढ़ेगा। मनी प्लांट को अपने घर के आप गलियारे में भी लगा सकते हैं, इसका आपको बेनिफिट मिलता रहता है। तो जो मनी प्लांट का पौधा है, अगर आप इस पौधे में एक लाल धागा बांध दें या इसके गमले में लाल कलर का एक रिबन टाइप का बना देते हैं तो धन स्थिर रहता है। लेवेंडर का पौधा, लेवेंडर अपनी खुशबू के लिए जाना जाता है, जो कि तनाव को कम करता है और अंदर की जो एक पॉजिटिविटी है उसको बढ़ाता है। तो आंतरिक जो आपके राक्षस है, यानी आपके जो दुर्गुण है या आपके मन में निगेटिव निगेटिव विचार आ रहे हैं, उसको हटा देता है ये पौधा। इसलिए इसको सकारात्मक पौधा के रूप में देखा जाता है और ये खराब नसों को भी शांत करता है, यानी आपका स्वास्थ्य अच्छा रखता है। लिली, वैसे तो जो पीस लिली का पौधा होता है ये प्रेम का प्रतीक है, खूबसूरती का प्रतीक है, सद्भाव का प्रतीक है। आप इसको अपने बेडरूम में रख सकते हैं। इससे क्या होगा, एक तो बुरे सपने नहीं आएंगे, एक आपकी नींद अच्छी रहेगी, आपके जीवन में खुशियां बढ़ेगी, झगड़े लड़ाई विवाद सारे टेंशन समाप्त। तो कमरे में आप एक लिली का पौधा जरूर रखिए, आपके लिए बहुत खूबसूरत होगा। इसको कहते हैं सांप का पौधा या स्नेक प्लांट। ये पौधा जो होता है ना, सकारात्मक ऊर्जा को बढ़ाता है और माना जाता है जिस घर में होता है उस घर में कीड़े मकोड़े कम आते हैं। लेकिन जब आप इसको खिड़की के पास रखेंगे तो यह ऑक्सीजन की धारा को आगे बढ़ाता है और कमरे के अंदर एक खूबसूरत शांत माहौल बनाए रखता है। माना जाता है कि कमरे के अंदर से हानिकारक विषाक्त पदार्थ से छुटकारा भी दिलवाने में सहायक है ये पौधा। इसके बाद नंबर आता है हमारे जीवन के सबसे मेन पौधा, वो है तुलसी का, क्योंकि हिंदू संस्कृति में एक पवित्र स्थान रखता है और जो तुलसी का पौधा है हर घर में होता है। इनकी पत्तियों इनकी जो पत्तियां होती है भारी मात्रा में ऑक्सीजन का विकिरण करती है, इसलिए इस पौधे को बहुत ज़्यादा महत्व दिया जाता है। तो तुलसी के पौधा जब भी आप अपने घर में रखें, उसके भी तने में लाल धागा बांध कर रखें, लक्ष्मी स्थिर रहती है।
अशोक का वृक्ष, आप इसको अपने घर से बाहर मुख्य दरवाजे के आसपास लगा सकते हैं। ये आपके दुखों और कष्टों को दूर करता है। माना जाता है कोई व्यक्ति अशोक के पेड़ को छू ले, बहुत टेंशन में हो तो उसकी सारे दुख तकलीफ ये पेड़ हर लेता है, समाप्त कर देता है। और जब आपके घर के बाहर रहेगी या आप चाहें तो बरामदे से के लगभग में बना लगा सकते हैं, तो ऐसे में ये पेड़ आप लगाते हैं तो यकीन मानिए दुख तो आएंगे ही नहीं। हल्दी का पौधा, हल्दी का पौधा अगर आप अपने घर में लगाते हैं तो हल्दी का पौधा जैसे जैसे बड़ा होता है वैसे वैसे खुशियाँ बढ़ती है और यहाँ तक कि नकारात्मक ऊर्जा आपके घर में, आप लोगों के जीवन में प्रवेश ही नहीं कर पाता। इसके साथ ही हल्दी का पौधा लगाने से आपके कुंडली का बृहस्पति भी मजबूत होता है, जो कि जीवन में प्रगति, सुख, विलासिता का प्रभाव बढ़ाता है, घर की नकारात्मक ऊर्जाओं को समाप्त करता है। समी का पौधा घर में, हालांकि घर के अंदर नहीं लगाना चाहिए, आप घर के मुख्य दरवाजे के पास लगा सकते हैं। शुभ शक्तियों को आकर्षित करता है, जीवन में क्लेश, संघर्ष समाप्त करता है। और अगर आप शनि ग्रह से पीड़ित हैं तो शमी का पौधा घर में जरूर लगाएं और शाम के वक्त सरसों के तेल का दिया जलाएं। घर के अंदर ना रखकर घर के मुख्य दरवाजे या दरवाजे के पास दाहिने तरफ रखें, जिसके कारण घर में निगेटिव एनर्जी प्रवेश नहीं करेगी, हर कार्यों में सफलता मिलेगा और घर में पैसे भी टिकेंगे। आक या मदार का पौधा, मदार का पौधा सफ़ेद मदार लगाना चाहिए। ये आप घर के मुख्य दरवाजे के बाहर लगा सकते हैं, बाउंड्री वाल के बाहर। इसको लगाने से घर के विघ्न बाधाएं दूर होती है, दोष दूर होते हैं, हर कार्य बनते हैं। और अगर इसके पुष्प भगवान शिव को नियमित रूप से अर्पित करें, उनको चढ़ाएं तो जीवन में तरक्की होती है। जेड प्लांट, ये पौधा धन को आकर्षित करने वाला, हर कार्यों में सफलता दिलाने वाला पौधा है। आप इसको अपने ऑफिस, व्यवसाय स्थल पर भी लगा सकते हैं और ये पौधा गिफ्ट में भी देने के लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि इस पौधे को घर के दरवाजे पर, मुख्य दरवाजे के दाहिनी तरफ रखें तो निगेटिव एनर्जी बाहर निकलेगी और आर्थिक स्थिति आपकी उत्तम रहती है। अनार का पौधा माना जाता है अगर घर में लगाया जाए तो कर्जों से मुक्ति मिलती है। अगर अनार के पुष्प को शहद में डुबोकर शिवलिंग पर अर्पित किया जाए तो तीन दिन अर्पित करने से ही कर्ज मुक्ति के रास्ते बनने लगते हैं, कर्ज मुक्ति मिल जाती है। क्योंकि ये पौधा जीवन में धन और समृद्धि लाता है। इसको लगाने से ग्रह दोष दूर होते हैं, समृद्धि आती है। और अगर आपका खाली प्लॉट है, आप चाहते हैं कि घर बनवाना है, पैसे नहीं हैं, तो ऐसे में आप किसी भी महीने की शुक्ल पक्ष में उस प्लॉट पर अनार का पौधा लगा दें तो धन आएगा और शीघ्र ही आपका प्लॉट में मकान बन जाएगा।
और ये है पचीरा प्लांट। ये आर्थिक तंगी को दूर करने में समर्थ पौधा है, क्योंकि मेहनत का फल तो हमेशा मिलता है, पर भाग्य का साथ न मिल पा रहा हो, अड़चने हो, बाधाएँ हो, तब ये पौधा ज़रूर लगाएँ। और इसको लगाने से माना जाता है इनकी पाँच पत्तियाँ ब्रह्मांड के पाँच तत्व का प्रतीक है। तो तीन या पाँच तनों को गूंथ कर बनाया गया पौधा बहुत जल्दी असर देने वाला होता है। इसके बाद नंबर आता है गुलाब के पौधे का। वास्तु कहता है कि कांटेदार पौधे घर में नहीं लगाना चाहिए, लेकिन आप गुलाब लगा सकते हैं। गुलाब के पौधे को प्रेम, स्नेह और धन बढ़ाने वाला पौधा माना जाता है और गुलाब माँ लक्ष्मी को सबसे ज़्यादा प्रिय है। अपराजिता का बेल, अगर आप सफ़ेद या ब्लू कोई भी अपराजिता घर में लगाएँ तो धन लक्ष्मी आकर्षित होती है। नीले रंग के अपराजिता के पौधे का पुष्प पानी में उबाल कर पीने से बुद्धि यादाश्त तेज होती है, स्किन, बाल, हार्ट के लिए भी फायदेमंद होता है, यानी आयुर्वेद भी और धर्म भी। अब अंत में नंबर आता है आंवले के पौधे का। माना जाता है जिस घर में आंवले का पौधा होता है वहाँ लक्ष्मी स्थिर रहती है, उस घर में कभी दरिद्रता आ ही नहीं सकती। हमेशा ज़मीन में लगाइए, गमले में भूल कर भी मत लगाइएगा इस पौधे को। गेंदे का पौधा अगर आप लगाकर घर में नियमित रूप से पानी डालें तो बृहस्पति मजबूत होता है, वैवाहिक जीवन बेहतर रहता है, करियर में नए रास्ते खुलते हैं। हमेशा ही पीले फूलों वाला गेंदे का पौधा ही घर में लगाना चाहिए, लाल या ऑरेंज नहीं, क्योंकि गेंदा का ये पौधा आपके घर में कीट पतंग से भी आपको रक्षा देता है, सुरक्षा देता है। वैसे तो आप चमेली का पौधा लगा सकते हैं, क्योंकि चमेली शुक्र ग्रह का पौधा है और घर में लगाने से धन, प्रेम, विवाह, विनम्रता से जुड़ा हर मुश्किलों को समाप्त करता है, सब कुछ बढ़ाता है। फिलहाल विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव, धन्यवाद।